हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे Microsoft Excel में Skip Blank और Transpose के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये दोनों फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आज हम आपको सिखाने वाले हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे हम कुछ मंथ का नाम टाइप कर दिए हैं, जिसमें बहुत सा मंथ है जो कि रिपीट किया हुआ है, मतलब लगातार टाइप किया हुआ गलत है। जैसे मार्च के बाद अप्रैल आना चाहिए, तो यहाँ पे मार्च ही टाइप हो गया है। तो इसमें बहुत सारे ऐसा मंथ है जो कि गलत टाइप हो गया है। इसको सही कैसे करेंगे, तो सबसे पहले दोस्तों इसको आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद इसको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद कॉपी करेंगे। अगर इस पर अगर आपको पेस्ट करेंगे तो देखिए क्या होता है, पेस्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये जो खाली सेल है वो भी इस पर पेस्ट हो गया, लेकिन पहले जो मंथ लिखे हुए थे, टाइप किए थे, वो हट गया। तो आपको पेस्ट करना नहीं है। हम यहाँ से बैक कर लेते हैं। इसको क्या करना है, कॉपी करने के बाद आपको इस पर, जैसे देखिए इसको हम कॉपी कर लेते हैं, सेलेक्ट किए और यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और माउस से और कॉपी कर लेंगे। इस पर अगर सही करना है, सुधार करना है तो सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से पेस्ट स्पेशल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही पेस्ट स्पेशल पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ। इस डायलॉग बॉक्स में आपको Skip Blank पे टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये जो गलत लिखा हुआ था, टाइप हुआ था, वो पूरे चेंज हो गया, वो सही हो गया। तो दोस्तों इस तरीक़ा से आप बहुत ही आसान तरीके से Skip Blank का यूज कर पूरे मंथ में जो भी गलत आप टाइप किए हैं वो सही हो जाएगा। आप इस जगह पर कोई भी डाटा ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम देखिए डे ले लिए, इस पे देखिए मंडे के बाद ट्यूसडे आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे मंडे ही टाइप किया हुआ। तो इसके लिए क्या करेंगे, पहले सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे कॉपी आपको पहले कर लेना है। इसके बाद इसको क्लिक करेंगे जिसपे हमको सुधार करना है, पूरे पे सुधार करना है, क्लिक किए और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से पेस्ट नहीं करना, क्योंकि पेस्ट करेंगे तो जो सेल खाली है वो इस पे आके भी पेस्ट हो जाएगा। इस पर आपको पेस्ट स्पेशल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको Skip Blank पर क्लिक करेंगे क्योंकि हमको Skip Blank का यूज करना है। टिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए पूरे सही हो गया। तो इस प्रकार से दोस्तों इस जगह पर कोई भी डाटा रहे आप Skip Blank ऑप्शन का यूज कर बहुत ही आसान तरीके से उसको सही कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप बहुत लॉन्ग डाटा रहेगा तो उसमें क्या होगा कि अगर एक एक करके आपको करेंगे सुधार तो उसमें बहुत ही टाइम लगेगा। उसके जगह पर आप Skip Blank का यूज जरूर करें। नेक्स्ट दोस्तों Transpose, ये कैसे काम करता है वो आज हमको सिखाएंगे। सीट नंबर टू पे चले जाते हैं। इस पर देखिए हमने कुछ टेबल बना कर रखे हैं, जैसे नाम है, रोल नंबर है, मार्कशीट है। तो ये जो बना हुआ है दोस्तों ये है वर्टिकल बना हुआ, क्योंकि टॉप से बॉटम है। टॉप से बॉटम को वर्टिकल बोलेंगे, जो कि लेफ्ट से राइट जाएगा इस तरह से, जैसे हम सेलेक्ट किए हैं उसको हम हॉरिजेंटल बोलेंगे। तो हॉरिजेंटल में अगर ये डाटा को करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पे पहले टाइप करेंगे नेम, यहाँ पे रवि कुमार, राम कुमार, मोहन कुमार, इस तरह से आपको टाइप करना पड़ेगा। फिर रोल नंबर टाइप करना पड़ेगा, फिर मार्क टाइप करना पड़ेगा, तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन आपको Transpose की मदद से बहुत ही आसान और सिंपल तरीका से यहाँ पे इसको कन्वर्ट कर लेंगे हॉरिजॉन्टल में। सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से पहले क्या करना, कॉपी। कॉपी करने के बाद अगर इस डाटा में हमको क्या करना है कि पूरे हॉरिजॉन्टल करना, सेलेक्ट करेंगे, सेल में राइट क्लिक करेंगे और पेस्ट स्पेशल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर वही डायलॉग बॉक्स आएगा। इसके बाद Transpose पे आपको टिक कर देना। टिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए क्या होगा, पूरे जो टेबल वर्टिकल था हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट हो गया। आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बहुत आसान तरीका से कर सकते हैं। अगर दोस्तों इस तरह से लिखा हुआ रहेगा तो कैसे करेंगे? अगर इस तरह से, जैसे कि हम यहाँ पे लिख दिए राम, नेक्स्ट में लिख देते हैं मोहन और नेक्स्ट में लिख देते हैं सोहन, जैसे तीन नाम हमने टाइप कर दिए। ये तीनों को चाहते हैं कि वर्टिकल हो जाए तो तीनों क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, कॉपी कर लेंगे। आप किस जगह करना आपको, हम चाहते हैं कि इस जगह पे हो जाए, इस जगह पे करना हमको वर्टिकल। राइट क्लिक करेंगे माउस से, पेस्ट स्पेशल पर क्लिक करेंगे, आई डायलॉग बॉक्स आएगा, डायलॉग बॉक्स पे आपको Transpose पे क्लिक करना, उसके बाद ओके करेंगे। तो देखिए तीनों नाम हो गया वर्टिकल में। तो इस तरह से दोस्तों आप आज की इस वीडियो में सीखें Skip Blanks और Transpose के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करें।